Hello and welcome to the class. Indian trust act 1882 के चैप्टर फोर्थ की हम आज शुरुआत करने जा रहे हैं। तो चैप्टर फोर्थ जो है वो बात करता है rights and powers of trustees की। तो जो ये चैप्टर है उसमें दोनों ही चीज़ों की बात की गई है, राइट्स की भी और पावर्स की भी। और इसमें जो सेक्शन दिए गए हैं वो सेक्शन 31 से लेकर के और 45 तक दिए गए हैं। आज की क्लास में हम सेक्शन 31 से लेके और सेक्शन 36 तक पढ़ेंगे, क्योंकि ये जितने भी सेक्शन आज हम पढ़ेंगे वो सब बात करते हैं राइट्स की। बाकी बचे हुए सेक्शन यानी कि 37 से लेकर के और सेक्शन 45 तक ये सेक्शन बात करते हैं पावर्स की, जो कि हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। पहली जो राइट की बात हुई है ट्रस्टी की वो हुई है राइट टू टाइटल डीड। जैसे हमने की Indian trust act के ही सेक्शन जो है हमारे पास 13, उसमें पढ़ा था कि जो एक ट्रस्टी होता है उसको क्या ड्यूटी होती है, ड्यूटी होती है कि ट्रस्ट की प्रॉपर्टी के टाइटल को वो प्रोटेक्ट करे। ये हमने सेक्शन नंबर 13 में पढ़ा था। अब सेक्शन 31 जो है वो बात करता है राइट टू टाइटल डीड, यानी कि एक ट्रस्टी जो है वो चाहे तो पोजेशन ले सकता है, यानी कब्जा ले सकता है। किसका कब्जा ले सकता है? ट्रस्ट से जुड़े हुए सारे इंस्ट्रूमेंट का, या फिर जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं जो टाइटल की बात करते हैं ट्रस्ट की, उनका कब्जा लेने का अधिकार ट्रस्टी के पास है। सेक्शन 32 बात करता है right to reimbursement of expenses. Reimbursement means प्रतिपूर्ति, यानी कि जो भी एक्सपेंसेस, जो भी खर्चे ट्रस्टी करता है, किस चीज पे खर्चे करता है? ट्रस्ट की प्रॉपर्टी को रियलाइज कराने के लिए, प्रिजर्व करने के लिए, या फिर बेनिफिशरी को किसी भी तरीके से सपोर्ट देने के लिए, या बेनिफिशरी की प्रोटेक्शन, सुरक्षा करने के लिए जो भी खर्चे ट्रस्टी करता है उसके लिए उसे प्रतिपूर्ति का अधिकार है, यानी उसके किए हुए खर्चे का उसे पैसा मिलना चाहिए। तो ये बात इस सेक्शन में कही गई है। इस सेक्शन में आगे ये कहा गया है कि अगर जो ट्रस्टी है वो पैसा जो है अपनी जेब से लगाता है, पैसा अपनी जेब से लगाने का मतलब ये है कि वो जो एक्सपेंसेस हो रहे हैं उसमें वो अपनी पॉकेट से ही खर्चा कर रहा है, यानी अपने पास से अपना पैसा दे करके खर्चा कर रहा है, तो जो ट्रस्ट की प्रॉपर्टी पे जो एक्सपेंसेस का जो भी भार उतारा जाएगा, यानी कि एक्सपेंसेस को जो भी रिम्बर्स किया जाएगा, तो उस पर पहला हक ट्रस्टी का बनेगा।
आगे ये भी कहा गया कि अगर ऐसा होता है कि ट्रस्ट की प्रॉपर्टी से, इस प्रॉपर्टी से जो है ट्रस्टी का अधिकार जो है वो पूरा नहीं हो पाता, यानी कि ट्रस्टी की जो, जो ट्रस्टी ने खर्चा करा है उसकी प्रतिपूर्ति उस ट्रस्ट प्रॉपर्टी से नहीं हो पाती है जो कि ट्रस्ट की है, तो उस केस में बेनिफिशियरी जिसके कहने पे, जिसके लिए ट्रस्टी ने खर्चा करा, उसको पर्सनली अपने पास से पेमेंट करेगा। इसमें ये बात की गई। हाँ, और ये भी आगे कहा गया है सेक्शन में कि कभी ऐसा हो कि ट्रस्टी एरर से, गलती से ओवर पेमेंट कर देता है बेनिफिशियरी को, क्या करता है, ओवर पेमेंट कर देता है गलती से, मिस्टेकनली, यानी कि जितनी पेमेंट होनी थी उतनी पेमेंट ना करके कुछ ज़्यादा पेमेंट कर दिया है, तो उस केस में जो बचा हुआ है, यानी ओवर पेमेंट में से अगर हम जितनी पेमेंट होनी थी वो काट दी जाए तो जो बचा हुआ पैसा होगा वो वापस ट्रस्टी को लौटाना होगा। सेक्शन 33 पे आगे बढ़ते हैं जो बात करता है right to indemnity from gainer by breach of trust. यहाँ पे दो वर्ड्स हैं, एक तो है ब्रीच ऑफ ट्रस्ट और दूसरा है गेनर, यानी एक थर्ड, थर्ड पर्सन है, थ-, जो तीसरा व्यक्ति है जिसकी की वजह से ब्रीच ऑफ ट्रस्ट होता है। तो क्या होगा उस केस में जो ट्रस्टी है उसको अधिकार है, जो ब्रीच ऑफ ट्रस्ट ना होता तो उसका जितना भी लेना बनता उसको मिलेगा। A person other than a trustee who has gained an advantage from a breach of trust must indemnify the trustee to the extent of the amount actually received by such person under the breach. यानी जो ब्रीच से, ब्रीच करने के बाद में जो गेनर को एडवांटेज हुआ वो एडवांटेज होना चाहिए था ट्रस्टी को, लेकिन गेनर को हुआ, तो गेनर के एडवांटेज को क्या करना पड़ेगा, गेनर को देना पड़ेगा ट्रस्टी को। And where is beneficiary, the trustee has a charge on his interest for such amount. और अगर ये ब्रीच करने वाला और कोई नहीं, बेनिफिशियरी खुद है, तो, तो उस केस में जो अमाउंट है, जिस अमाउंट का बेनिफिट जो बनता था, बेनिफिशियरी कौन बनता था, ट्रस्टी बनता था, वो ट्रस्टी को पे करेगा कौन, बेनिफिशियरी की प्रॉपर्टी या अमाउंट जो होगी उसने पे इंटरेस्ट के साथ में चार्ज होगी। यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बात भी है इस सेक्शन में, वो ये कि अगर ट्रस्टी खुद ही ब्रीच ऑफ ट्रस्ट कर दे या उसने जो है फ्रॉड किया है ब्रीच ऑफ ट्रस्ट करने में, वो भी लायबल है, तो उस केस में उसको इंडेमनिटी नहीं मिलेगी। फिर सेक्शन 34 पे आते हैं जो बात करता है right to apply to court for opinion in management of trust property, यानी कि ये ट्रस्टी का अधिकार है कि वो ट्रस्ट प्रॉपर्टी को मैनेज करने के लिए अगर उसे कुछ प्रॉब्लम आ रही है तो इस केस में वो जो कोर्ट ऑफ जुरिस्डिक्शन है, civil court of original jurisdiction, वहां पर जाकर के उनके ओपिनियन के लिए, उनकी एडवाइस के लिए या उनके डायरेक्शन के लिए बोल सकता है। और इस केस में उसे कोई सूट फाइल करने की ज़रूरत नहीं है, एक पिटीशन फाइल करनी है और उससे काम चल जाएगा। पिटीशन फाइल करने के बाद कोर्ट उसको डायरेक्शन दे देंगे और इस पिटीशन की कॉपी जो है जिसको कोर्ट सही समझेंगे उनके पास जाएगी और इस सेक्शन में ये एक इम्पॉर्टेंट बात कही गई कि अगर कोर्ट को ये लगता है कि जो केस हमारे सामने आया है वो समरी डिस्पोजल के लिए नहीं है, यानी कि उसका समरी डिस्पोजल नहीं किया जा सकता, उस केस में जो है इस सेक्शन को एप्लीकेबल नहीं किया जाएगा। मींस उसको जो है जो ट्रस्टी है वो ओपिनियन नहीं मांग सकता। अगर लगता है जो ओरिजिनल कोर्ट है, जो ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन सिविल कोर्ट है, उन्हें लगता है कि कोर्ट जो है वो नहीं इस चीज़ का जो मामला जो आया है सामने वो समरी डिस्पोजल वाला है, तो उस केस में इस सेक्शन के साथ वहाँ पर एप्लीकेबिलिटी नहीं जाएगी। फिर आगे भी बोला कि इस सेक्शन से रिलेटेड जो भी एप्लीकेशन की कॉस्ट होगी वो जो होगी कॉस्ट होगी वो कोर्ट की मर्जी पे डिपेंड करेगी, यानी कि कोर्ट के डिस्क्रिप्शन पे, कोर्ट के विवेक पे डिपेंड करती है। सेक्शन 35 की तरफ आगे बढ़ते हैं जो कहता है right to settlement of accounts, यानी जब काम निमट जाए, ट्रस्टी का काम हो जाए, तो उस केस में जो ट्रस्टी है, जब ट्रस्टी ने अपनी ड्यूटी निभा दी तो उस केस में क्या करेगा ट्रस्टी? ट्रस्टी बोलेगा कि हम आओ भाई मेरे अकाउंट को एडमिनिस्ट्रेशन कर लो, जो चेक कर लो, एग्जामिन कर लो और सेटल कर दो। और अगर कुछ भी ऐसा नहीं है जो बेनिफिशियरी का पास ड्यू हो under the trust to an acknowledgement in writing to the effect, तो वो एक्नॉलेजमेंट भी जो है बेनिफिशियरी से ले लेगा। And where nothing is due to the beneficiary under the trust to an acknowledgement, तो कहता है कि भाई अब तो कुछ ड्यू नहीं है, तो वो एक्नॉलेजमेंट भी मांग लेगा राइटिंग में, किससे? बेनिफिशियरी से। फिर हमारे पास लास्ट सेक्शन की जब हम बात करें, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है ये section, general authority of trustee की बात करता है। इस सेक्शन में बहुत कुछ बातें कही गई हैं जो हमारे लिए इसे इंपॉर्टेंट बना देती हैं। पहली बात कहता है in addition to the powers expressly conferred by this act and by the instrument of trust, यानी कि जो पावर दी गई है ट्रस्टी को इस एक्ट के द्वारा या फिर इंस्ट्रूमेंट ऑफ ट्रस्ट के द्वारा या फिर कोई रिस्ट्रिक्शन के द्वारा अगर ट्रस्ट में है। और इसके अलावा प्रोविजन की भी बात की गई सेक्शन 17 की। सेक्शन 17 किसके बारे में बात करता था कि trustee to be impartial, trustee को इम्पार्शियल होना है, यानी किसी के साथ पक्षपात नहीं करना है। इट जो ट्रस्टी जो है वो क्या करेगा, सभी काम करेगा जो कि रिजनेबल है, जो कि प्रॉपर है, किसके लिए, ट्रस्ट प्रॉपर्टी के बेनिफिट के लिए और बेनिफिशियरी के सपोर्ट के लिए, बेनिफिशियरी के प्रोटेक्शन के लिए। यानी ये सारे पावर्स तो हैं ही जो हमने अभी पढ़ी, सारे उसके पास अधिकार हैं ही और उसको पावर भी आगे दी गई है सेक्शन 37 से लेके 45 तक। लेकिन इसके अलावा भी अगर उसे कुछ लगता है कि वो कुछ ऐसा काम करना चाहिए कि जो ट्रस्टी के बेनिफिट के लिए हो, तो वो, वो सब काम करेगा। एक और इसमें एक्सेप्शन के तौर पे दिया गया है सेक्शन 36 में ही, उसमें बोला गया है कि सेक्शन 36 की इसमें आगे उसमें ये बताया गया कि कोई भी ट्रस्टी ट्रस्ट की प्रॉपर्टी को 21 साल से ज़्यादा के लिए कभी भी लीज पर नहीं देगा, लीज मतलब पट्टे पर नहीं देगा। और जितना ज़्यादा हो सके प्रॉपर इंटरेस्ट में है बेनिफिशरी के, उस केस में भी एक साल से ज़्यादा के लिए वो जो होगा रेंट पे नहीं दे दे सकता है किसी भी प्रॉपर्टी को। हाँ, एक्सेप्शन क्या दी गई? एक्सेप्शन दी गई कि परमिशन अगर सिविल कोर्ट ऑफ ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन की मिल जाती है तो उस केस में ये जो हमने अभी आपको पीरियड बताया 21 साल और एक साल, वो बढ़ भी सकता है, घट भी सकता है। तो ये सब हो गया हमारे पास जो बात करते थे अधिकारों की, राइट की ऑफ ट्रस्टी, ये हमने पढ़ लिया। नेक्स्ट क्लास में हम पावर्स की बात करेंगे। Thank you so much for listening. Thanks lot, keep learning and keep smiling.